नमस्कार मित्रों, nav bharti परिवार ने इस कोरोना काल के अंतर्गत संपूर्ण विश्व के लिए, विशेष रूप से हिंदी भाषी लोगों के लिए, जो शिक्षण की एक नई श्रृंखला अपने YouTube पर Nav Bharti Study Circle channel के द्वारा जो प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा है, उसके अंतर्गत आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने कक्षा बारह गणित विषय में matrix का प्रारंभिक ज्ञान लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। matrix की श्रृंखला एक दो तीन कड़ियों में चलेगी। आज प्रथम कड़ी आप लोगों के सामने प्रस्तुत है। इसके अंतर्गत हम इस matrix को प्रारंभिक रूप से हम समझेंगे, इसकी प्रस्तावना समझेंगे, इसकी कुछ कुछ संक्रियाएं समझेंगे, इसके गुणधर्म समझेंगे। तो प्रस्तावना में ज़्यादा कुछ विशेष जानने के लिए है नहीं, आप जानना की आवश्यकता। ये अठारह सौ सत्तावन में गणितज्ञ थे आर्थर केली, उन्होंने इसको प्रस्तुत किया था। वो समीकरणों के हल प्राप्त करने का प्रयास कर रहे थे और आव्यूह सिद्धांत, matrix थ्योरी की उन्हें जानकारी हुई। उन्होंने क्या किया, एक स्तंभ के एक रूप में और श्रृंखला के रूप में कुछ समान वस्तुओं को या राशियों को व्यवस्थित रूप से लिखा और उनके गुणधर्म इत्यादि दिए, जिसके द्वारा ये आपको जानना चाहिए विज्ञान और विज्ञान से संबंधित अनेक विषयों का अध्ययन सरलतापूर्वक किया जाना संभव हुआ matrix से। ये हम देखेंगे, गणित में भी देखेंगे और फिजिक्स में भी देखेंगे आप कि matrix का हम कितना अधिक उपयोग उपयोग करते हैं। समान राशि, समान संख्याएं, इसमें सम्मिश्र संख्याएं भी हो सकती हैं, उन्हें स्तंभ और पंक्तियों के रूप में लिखते हैं, उसे matrix कहते हैं। ये हम इसको इस प्रकार के नोटेशंस में भी लिख सकते हैं, इस प्रकार से, इस तरह से भी, और ऐसे भी लिख सकते हैं, इस तरह से, और दोनों तरफ से हम ऐसे बड़ा ब्रैकेट बना के छोटे, है ना, दो डंडे इधर और दो डंडे इधर, ऐसा करके भी हम इनको लिख सकते हैं। तो हम इसमें अभी इस प्रकार से ही लिखेंगे और यही सर्वमान्य है इसको लिखने का तरीका। और matrix को एक बड़े notation A B C D अंग्रेजी के ए matrix, और इसके अंदर हम उनके अवयव लिखेंगे, इस प्रकार से लिखेंगे। आव्यूह का क्रम, क्रम क्या कहलाता है? क्रम में जैसे क्रम लिखा जाए m इंटू एन, तो इसमें m क्या है? m तो पंक्तियों की संख्या कहलाती है और n क्या कहलाता है? स्तंभ की संख्या। जैसे मान लीजिए कोई एक आव्यूह है, ये दो तीन चार, इसमें एक माइनस तीन जीरो, ये अवयव है। इसमें हम देखते हैं पंक्तियां कितनी हैं, एक पंक्ति और दो पंक्ति, तो पंक्तियां तो दो हैं और इसके स्तंभ कितने हैं? एक स्तंभ, दो स्तंभ, तीन। खड़े होते हैं वो स्तंभ, पंक्तियां आड़ी, तो स्तंभ है इसके तीन, तो ये इसका क्रम हुआ।
ये इसका ऑर्डर हुआ, ठीक है। तो इस प्रकार से है। इसमें कौन सा वाला अवयव, अवयव का क्रम ढूंढना है। मान लो इस, इस अवयव को हम ढूंढना, देखना चाहते हैं कि ये अवयव है, मतलब इसका क्रम क्या है। तो माइनस तीन कहाँ पर है, देखिए दूसरी पंक्ति में है, दूसरी पंक्ति में है, और दूसरे ही कॉलम में है, दूसरे ही कॉलम में, तो ये इसका क्रम कहलाएगा। माइनस तीन इस प्रकार से इसको लिखा जा सकता है। आव्यूह के प्रकार, पहला पंक्ति आव्यूह। पंक्ति आव्यूह रो matrix. रो matrix किसे कहते हैं? ऐसा matrix जिसमें केवल एक ही पंक्ति हो। matrix है ए matrix, और इसमें केवल एक ही पंक्ति हो, एक दो तीन, कॉलम तो तीन है लेकिन पंक्ति एक है, एक तीन, इस प्रकार का क्रम होगा उसका, तो वो कहलाएगा आपका पंक्ति आव्यूह। दूसरा है स्तंभ, कॉलम matrix, स्तंभ आव्यूह। सिंपल है, आप समझ ही गए होंगे, जिसमें केवल एक स्तंभ हो। एक matrix है जिसमें तीन तो पंक्तियां हैं, इसका क्रम क्या होगा? तीन तो पंक्तियां हैं और एक स्तंभ है, एक स्तंभ है सीधा, पंक्ति तीन है, ठीक है। तीसरा शून्य आव्यूह, जिसके सभी अवयव शून्य हों। बहुत सिंपल है, सभी अवयव शून्य हो, शून्य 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 शून्य। इसका क्रम तो क्या है? इसका क्रम तो है दो तो पंक्ति है और तीन इसके कॉलम है, तीन इसके स्तंभ है, और ये एक है शून्य। इसको सी से नहीं, बड़े जीरो से, बड़े जीरो से इसको, बड़े शून्य से इसको व्यक्त करते हैं। वर्ग आव्यूह, नाम से ही पता लग जाता है हमें, स्क्वायर matrix, जो matrix में स्तंभ और पंक्तियों की संख्या बराबर हो, ए बी सी डी। इसमें स्तंभ कितने हैं, इसका क्रम क्या होगा? क्रम में दो तो इसमें पंक्ति है और दो ही इसमें स्तंभ है, तो ये वर्ग आव्यूह कहलाएगा। ज्यादा भी हो सकते हैं, एक दो तीन पाँच छः नौ जीरो माइनस दो एक। इसमें तीन तो है आपके, इसका क्रम क्या हो गया? तीन तो इसमें पंक्ति है और तीन ही इसमें स्तंभ है। तो ये आपके कहलाते हैं वर्ग आव्यूह, जिसे पंक्तियों की संख्या और स्तंभों की संख्या बराबर हो। आगे हम कुछ प्रकार देखेंगे इस प्रकार के, Types of matrix देखेंगे, जिनमें जो वर्ग अवयव तो होंगे होंगे, साथ में फिर वो अन्य भी कहलाएंगे। तो पांचवा आपका आता है एक प्रकार विकर्ण अवयव, अवयव डायगोनल matrix. देखिए वह वर्ग अवयव, वर्ग अवयव तो होना ही चाहिए उसे, इसमें पंक्ति और स्तंभ बराबर होंगे और मुख्य विकर्ण के अवयवों के अतिरिक्त शेष सभी अवयव शून्य होंगे। जैसे देखिए हम लेते हैं, एक अवयव है ये, वो तो होगा ही होगा आपका पांच छः जीरो जीरो। इधर इसका ये जो विकर्ण होगा ना, ये वाला विकर्ण यहां से यहां तक विकर्ण, ये विकर्ण में कुछ संख्याएं होंगी और बाकी सब में शून्य होगा। शून्य माइनस दो शून्य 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 एक। अब देखिए केवल एक विकर्ण है, दिस ये वाला विकर्ण दिख रहा है ना आपको। पहली बात तो ये कि इसका क्रम ये होना चाहिए आपका, एक वर्ग अवयव होना चाहिए, ये वर्ग अवयव होगा पहली बात तो, पहले तो वर्ग अवयव होगा। दूसरा, विकर्ण के अतिरिक्त, विकर्ण के अलावा सभी अवयव, सभी अवयव शून्य होंगे, ध्यान देना है, सभी अवयव शून्य होंगे विकर्ण के अतिरिक्त, अतिरिक्त से सभी, और वर्ग अवयव होगा, ये वर्ग अवयव होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, अदिश अवयव, स्केलर matrix, वह विकर्ण अवयव जिसमें मुख्य विकर्ण के सभी अवयव समान हो, अदिश अवयव कहलाता है। देखते हैं उदाहरण, एक अवयव है, देखिए विकर्ण अवयव तो है ही, विकर्ण अवयव होना चाहिए, तो विकर्ण अवयव हो तो क्या होगा, ये ये वर्ग अवयव भी होगा, स्क्वायर matrix भी होगा, ठीक है। वर्ग अवयव होगा पहले, पहली कंडीशन तो ये, फिर वो विकर्ण अवयव होगा, विकर्ण अवयव में विकर्ण के अलावा अतिरिक्त सारे के सारे शून्य होंगे। फिर इसके बाद में वो विकर्ण में जितने अवयव हैं वो समान भी होने चाहिए, जैसे दो शून्य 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 दो शून्य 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 दो। अब देखो ये विकर्ण में जितने भी है ना वो दो हैं, बाकी सभी शून्य हैं, ठीक है। तो ये कहलाता है अदिश अवयव, ठीक। तो इसको हम समझ में आ गया होगा बिल्कुल ही, क्योंकि ये समान होने चाहिए, ये दो यहाँ, दो यहाँ, दो यहाँ, माइनस एक माइनस एक माइनस एक भी हो सकते हैं, जो भी है। अब नेक्स्ट आते हैं हम इकाई अवयव, वह अदिश अवयव। अब देखिए अदिश अवयव बोल रहा है ये, अदिश अवयव कौन से अवयव होते हैं, वो विकर्ण अवयव होना होते हैं।
विकर्ण। और विकर्ण आव्यूह क्या होते हैं? वर्ग होते हैं, वर्ग matrix होते हैं, वर्ग आव्यूह होते हैं। तो वर्ग होना चाहिए पहली कंडीशन, फिर विकर्ण आव्यूह होना चाहिए दूसरी कंडीशन, फिर अदिश आव्यूह भी होना चाहिए तीसरी कंडीशन। और अदिश आव्यूह में सभी अवयव एक होने चाहिए, इकाई होने चाहिए। तो ये जो इकाई आव्यूह है आपका, वो वर्ग आव्यूह भी होगा, विकर्ण आव्यूह भी होगा और अदिश आव्यूह भी होगा। एक उदाहरण ले लेते हैं हम। एक इकाई होना चाहिए, एक जीरो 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 एक जीरो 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 एक, इसमें विकर्ण में जो होगा वो एक होगा सदैव। तो ये आपका आव्यूह कहलाता है आपका इकाई आव्यूह। ठीक है, नेक्स्ट त्रिभुजाकार आव्यूह। त्रिभुजाकार आव्यूह में क्या, अब इस वह वर्ग आव्यूह जिसमें मुख्य विकर्ण के नीचे के सभी अवयव शून्य हो। वर्ग आव्यूह तो होना ही चाहिए, लेकिन मुख्य विकर्ण के नीचे के सभी अवयव शून्य हो। हम इसको समझने का प्रयास करते हैं। इधर एक उदाहरण लेते हैं। इसके अंदर जो होगा वर्ग आव्यूह होगा, तीन तो रो और तीन ही कॉलम, चार रो चार कॉलम, पांच रो पांच कॉलम, जितने रो उतने ही कॉलम ये तो होंगे। और मुख्य विकर्ण होगा, मुख्य विकर्ण के नीचे के सभी अवयव शून्य होंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ एक है, माइनस दो तीन शून्य दो, कुछ भी हो सकता है, तीन शून्य शून्य और आपके माइनस एक। यहाँ विकर्ण है, ये मुख्य विकर्ण, मुख्य विकर्ण के ऊपर तो कुछ भी हो सकते हैं, शून्य के अतिरिक्त भी कुछ हो सकते हैं। यदि ये भी शून्य होते और नीचे भी शून्य होते तब तो ये विकर्ण अवयव होता ही, डायगोनल matrix होता। लेकिन डायगोनल ये आपका डायगोनल matrix नहीं है, ये विकर्ण अवयव नहीं है, ये है आपका ऊपरी त्रिभुजाकार अवयव, ऊपरी त्रिभुजाकार अवयव। ठीक है, इस मुख्य विकर्ण के ऊपर तो कुछ होते हैं, नीचे शून्य होते हैं, नीचे के सभी। फिर ऊपरी त्रिभुजाकार कहलाता है, ऊपर की तरफ त्रिभुज बना हुआ है, नीचे कुछ नहीं है, तो ऊपरी त्रिभुजाकार अवयव। ठीक है, नेक्स्ट निम्न त्रिभुजाकार अवयव बिल्कुल इसका विपरीत होगा, इसका उल्टा होगा, जिसमें ऊपरी विकर्ण के ऊपर के सभी अवयव शून्य होंगे। ये भी वर्ग अवयव होगा, वर्ग अवयव तो होगा ही होगा ये, ठीक है, और इसे मुख्य विकर्ण के ऊपर के ऊपर के सभी शून्य होंगे, ऊपर के सभी शून्य। ठीक है, तो हम एक उदाहरण ले लेते हैं, बी यहाँ भी हम तीन आपके श्रेणी, तीन आपके पंक्ति और तीन ही स्तंभ का हम आव्यूह लेते हैं, तीन गुणा तीन क्रम वाला। लेकिन इसमें मुख्य विकर्ण के नीचे तो होंगे, ऊपर नहीं होंगे, तो नीचे वाला ये त्रिभुज बनेगा। जैसे ले लेते हैं हम दो, ऊपर शून्य होंगे, शून्य शून्य, तीन शून्य, यहाँ एक, दो, चार, पांच, ये मुख्य विकर्ण है, ये रहा। मुख्य विकर्ण में भी कुछ अवयव होंगे, नीचे भी कुछ होंगे, एक आधे शून्य भी हो सकते हैं, लेकिन ऊपर तो शून्य होंगे ही होंगे। तो नीचे कहलाएगा नीचे का त्रिभुज। नीचे तो त्रिभुज ऐसा बन रहा है ना, तो नीचे लोअर त्रिभुजाकार आव्यूह, लोअर ट्रायंगुलर, ट्रायंगुलर matrix, ठीक है। ये था अपर ट्रायंगुलर matrix, राइट। आव्यूह के प्रकार हमने समझे। नेक्स्ट, आव्यूह के गुणधर्म। पहला, परिवर्त आव्यूह, transpose of a matrix. Transpose of a matrix कैसे निकालते हैं? इसे हम लिखते हैं ए के पावर टी के रूप में। जब हम इसकी स्तंभों को पंक्तियों में और पंक्तियों को स्तंभों में बदल दें तो फिर वो परिवर्त आव्यूह कहलाता है, ट्रांसपोज ऑफ ए matrix. पंक्तियों को तो बदल दें हम स्तंभों में और स्तंभों को बदल दें हम पंक्तियों में, ठीक है, तो वो ट्रांसपोज matrix कहलाता है। हम एक उदाहरण ले लेते हैं। मान लीजिए एक आव्यूह है ए, माइनस दो, पाँच, छः, सात, तीन, दो, माइनस एक, जीरो, पाँच, दो, तीन, चार। इसका ट्रांसपोज कैसे होगा? देखिए, पहली बात तो यह है कि ये क्या था अभी, इसका इसका क्रम क्या था? इसका क्रम था पंक्तियां कितनी है? तीन, स्तंभ कितने हैं? चार। तो जो ट्रांसपोज बनेगा ना ए रेस्ट पावर टू, इसका क्रम क्या होगा? इसका क्रम होगा चार तो इसमें पंक्तियां होंगी और तीन इसमें स्तंभ होंगे, क्योंकि स्तंभ पंक्तियों में, पंक्ति स्तंभ में बदल रहे हैं। तो ये जो पहली पंक्ति थी वो पहला स्तंभ बन जाएगा, माइनस दो, पांच, छह, सात। दूसरी पंक्ति थी वो दूसरा स्तंभ बन जाएगा, तीन, दो, माइनस एक, जीरो। तीसरी पंक्ति तीसरा स्तंभ बन जाएगा, पांच, दो, तीन, चार। तो ये हो जाएगा आपका transpose of A, transpose of matrix A, ठीक है। ये ए आव्यूह का आपका परिवर्त आव्यूह कहलाएगा, परिवर्त आव्यूह, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम सममित व विषम सममित अवयव। पहले सममित अवयव को ले लेते हैं हम। सिमेट्रिक matrix, एक वर्ग अवयव, वर्ग अवयव होना चाहिए। वो सममित अवयव कहलाता है यदि और केवल यदि ए और ए रेस टी बराबर हो जाए। ठीक है, आप कोई भी एक वर्ग अवयव है, देखिए ए और टी बराबर क्यों कब होंगे, देखिए क्रम, क्रम यदि क्रम में पंक्ति स्तंभ में बदलती है, स्तंभ पंक्ति में बदलता है, यदि ये अलग अलग होंगे, यदि क्रम इस प्रकार का हुआ तो उसका जो ट्रांसपोज का क्रम तो तीन इंटू दो हो जाएगा, तो वो तो आ, बराबर नहीं होगा ना, तो इसलिए मतलब ए ए टी के बराबर नहीं होगा ना, स्तंभ पंक्ति बदलेगी तो। तो इसका पहली बात तो ये कि क्रम हमेशा ही ये वर्ग अवयव होगा, तो दो गुणा दो हो क्रम या तो या तीन गुणा तीन हो, है ना, इसीलिए वो तभी जाके ट्रांसपोज उसका बराबर होगा। और दूसरा फिर उसके अवयव बदलने के बाद भी सेम ही रहे। हम एक उदाहरण ले लेते हैं। एक अवयव है पंक्ति, इसके मान लीजिए यह है एक दो तीन, उसके स्तंभ है दो माइनस एक पाँच तीन। अब यहाँ पर क्या था, दूसरी पंक्ति में दो माइनस एक ये था ना, तो जब ये बदलेगा तो फिर वही बात आनी चाहिए, इसकी बराबर आना चाहिए पाँच, और यहाँ पर जब ये बदल के वापस वहीं जाएगा तो वहीं रहना चाहिए, तो ये संख्या कुछ भी हो सकती है तीन या माइनस तीन। ठीक है, इसको हम बदलते हैं, इसका हम इसका हम ट्रांसपोज करते हैं। तो देखिए पहली पहली पंक्ति, पहली पंक्ति ये है ना, पहली पंक्ति ये वाली पंक्ति, इसे हम वो बनाते हैं स्तंभ एक दो तीन। अभी दूसरी पंक्ति लेते हैं, इसको स्तंभ बनाते हैं दो माइनस एक पाँच। अभी तीसरी पंक्ति है ना तीन पाँच माइनस तीन, इसका भी स्तंभ बनाते हैं तीन पाँच माइनस तीन, ये बन गया। अब देखिए ध्यान दीजिए, इसके सारे अवयव एक दूसरे के बिल्कुल बराबर हैं। ये वन वन वाला अवयव इसके वन वन के बराबर है, ये टू वन टू वाला अवयव इसके वन टू के बराबर है, ये वन थ्री वाला अवयव इसके वन थ्री के बराबर है, है ना। तो ये ये कौन सा है ये अवयव, ये दूसरी पंक्ति का पहले स्तंभ का है दो एक वाला, तो इसके दो एक वाले के बराबर है। तो सारे अवयव बराबर है। हम कह सकते हैं कि ए है जो A raise transpose of A के बराबर है, ए ट्रांसपोज ऑफ ए के बराबर है। It means ये एक सममित अवयव है। हम कह सकते हैं कि ए एक सिमेट्रिक matrix है। सिमेट्रिक matrix जो आप विकर्ण को करें तो इधर और इधर बिल्कुल मिरर इमेज बननी चाहिए, इससे मिरर इमेज भी बोल सकते हैं, मिरर।
विकर्ण के उधर और इधर मिरर इमेज बननी चाहिए। तो जब मिरर इमेज बनती है तो वो सममित matrix कहलाता है। नेक्स्ट लेते हैं हम विषम सममित matrix. विषम सममित matrix में वर्ग आव्यूह होना चाहिए, लेकिन बस एक बात है कि ए टी है, ए के बराबर नहीं होगा, माइनस ए के बराबर होगा। मतलब ट्रांसपोज ऑफ ए निकालेंगे, उसमें चिन्ह भी बदल जाएंगे, ठीक है। तो हम एक ले लेते हैं एक उदाहरण, चिन्ह बदलने हैं देखो, है ना, तो चिन्ह बदलेंगे लेकिन विकर्ण कभी बदलता है क्या इसमें? जब हम जब ट्रांसपोज करते हैं तो ट्रांसपोज करते हैं तो विकर्ण नहीं बदलता, विकर्ण नहीं बदलता तो विकर्ण के चिन्ह भी नहीं बदलेंगे। तो विकर्ण हमेशा लगभग इसमें शून्य, इसमें शून्य ही रहता है, शून्य माइनस दो प्लस वन, दो शून्य दो शून्य माइनस तीन माइनस एक प्लस तीन शून्य। इसका ट्रांसपोज लेते हैं, ट्रांसपोज लिया तो इसका परिवर्त किया तो पहले वाले इसको विकर्ण को हमने पंक्ति के रूप में लिखा जीरो दो माइनस एक, फिर दूसरे वाले हमने इसको स्तंभ को पंक्ति के रूप में लिखा माइनस दो जीरो प्लस तीन, फिर तीसरे वाले स्तंभ को हमने पंक्ति के रूप में लिखा प्लस एक माइनस तीन जीरो, ठीक है। अब हमने माइनस ए भी लिया, माइनस माइनस एक क्या होगा, सबके चिन्ह बदल दो, तो जीरो का चिन्ह बदला जीरो, इसका चिन्ह बदला दो, इसका माइनस एक प्लस दो हो गया, माइनस दो जीरो का जीरो रहा, प्लस तीन प्लस एक माइनस तीन जीरो। अब देखो ये दोनों दोनों इन दोनों की तुलना करो, सेम दिख रहे हैं ना आपको, तो ये A transpose of matrix A is equals to negative matrix A, ये बराबर है। तो हम कह सकते हैं यदि ऐसा हो, यदि ऐसा होता है तो फिर जो ये ए matrix है, ये matrix कहलाता है skew symmetric matrix, skew symmetric matrix, या फिर हम कह सकते हैं इसे विषम सममित आव्यूह, ये रहा, ठीक है। अब ध्यान देने वाली बात है यहाँ पर, हम आगे पढ़ेंगे भी इसे नियमों के अंदर भी, यहाँ जो विकर्ण होगा ना, इसमें विकर्ण शून्य होगा, ठीक है, क्योंकि नहीं तो फिर बाद में बात बनेगी नहीं। देखते हैं कुछ विशेष बातें। विषम सममित अवयव, अभी भी मैंने समझा था ना, जैसे विषम सममित अभी भी उसमें मुख्य विकर्ण के सभी अवयव शून्य होते हैं, अभी बताया मैंने। यदि एक वर्ग अवयव हो तो वर्ग अवयव होता है तो क्या बातें होती हैं उसके साथ में? उसके साथ में कुछ बातें आपको विशेष है याद रखने वाली। ए प्लस ए टी एक सममित अवयव होगा, और सममित अवयव क्या होता है आपको बताया, अभी बताया मैंने जिस पीछे। सममित अवयव जिसमें कि सममित अवयव में क्या होता है, सममित अवयव में होता है कि ए ए टी के बराबर होता है, लेकिन ए प्लस ए टी जो बनेगा, मतलब इसको कंफ्यूज नहीं होना, A plus transpose of A T बन के जो नया अवयव बनेगा ना, ये है सममित अवयव। इसके लिए बात कह रहा है वो कि बी हमेशा बी के ट्रांसपोज के बराबर होगा, इसके बी के परिवर्त के बराबर होगा। ठीक है, ए ट्रांसपोज ए टी का यदि माइनस कर दें, घटाएं, तो जो नया समुच्चय बनेगा यहाँ पे, नया, नया matrix बनेगा, जो मान लो नया matrix बनता है सी, तो जो सी है ना, सी ये है विषम सममित अवयव। सी हमेशा, सी का ट्रांसपोज हमेशा माइनस सी के बराबर होगा। ठीक है, इसी प्रकार से ये मल्टीप्लाई में भी ए टी टी और ये हमेशा सममित अवयव होते हैं। सममित अवयव मैंने बताया नीचे, ये ये जो बन के आएगा ये होगा, और यहाँ पर ये हमेशा बराबर, ये ऐसा होता ही ए का परिवर्त, परिवर्त का फिर परिवर्त कर दो, वो हमेशा ए के बराबर होता है। ट्रांसपोज करो किसी का, फिर ट्रांसपोज का फिर ट्रांसपोज कर दो, वो हमेशा उसी के बराबर आ जाता है। वो सिंपल है, पंक्ति को स्तंभ में बदलोगे है ना, और फिर स्तंभ को वापस पंक्ति में बदल दोगे तो पहले वाला बन ही जाना है ना। ठीक है, बात समझ में आई आपके चारों बातें। एक ही क्रम के दो अवयव समान अवयव कहलाते हैं यदि उनके संगत अवयव समान हो तो। यदि एक अवयव है A B C D E F, ऐसे इसके सदस्य हैं, एक और बी अवयव है, उसके सदस्य हैं A D B E C F. ध्यान दो इन दोनों में, पहला पहली पंक्ति का पहले स्तंभ का सदस्य पहली पंक्ति के पहले सदस्य के बराबर है, दूसरी पंक्ति का तीसरा स्तंभ का सदस्य एफ दूसरी पंक्ति के तीसरे स्तंभ के सदस्य एफ के बराबर है। मतलब सारे के सारे बराबर हैं, अर्थात ए और बी समान अवयव कहलाते हैं, सिमिलर matrix. अब कुछ उदाहरण, पहला उदाहरण, एक दो गुणा तीन क्रम के अवयव के लिए ये लिखना है अपने को, बनाना है, जिसके लिए ऐसा दिया हुआ है, ठीक है। इसमें लिखा है दो गुणा तीन, क्रम क्या दिया है इसने? क्रम दिया है दो गुणा तीन। इसका मतलब क्या हुआ? पंक्ति कितनी है? पंक्ति है दो, दो पंक्ति है, दो पंक्ति है, तो कह सकते हैं हम आई है जो आई पंक्ति से, पंक्ति को आई से और जे बाद वाले को हम स्तंभ से डिनोट करते हैं। एक तो एक पंक्ति है और एक दो पंक्ति, दो है आई के मान, है ना। ऐसे ही स्तंभ की बात करें, स्तंभ इसने कहा है तीन है, तो अर्थात जे कितने हैं? एक है जे, दो भी है जे और तीन भी जे, ये इस तरह जे है, ठीक है। और इसने एक सूत्र दिया है अपने को, ए आई जे बराबर क्या होना चाहिए? दो आई प्लस जे। अब हम एक एक करके निकालते हैं। तो पंक्ति या आपका क्रम क्या है? दो गुणा तीन, तो दो गुणा तीन है तो इसमें कितने बनेंगे हम थोड़ा सा देख लेते हैं एक बार। दो गुणा तीन, दो दो पंक्ति हैं और तीन स्तंभ है, ऐसा करके समुच्चय है ये। तो दो पंक्ति हैं, एक आई जे बनेगा, दूसरा आपका दूसरा मतलब एक तो सदस्य यहाँ होगा वन वन और यहाँ होगा वन वन टू और वन थ्री, यहाँ होगा टू वन, यहाँ होगा टू टू, यहाँ होगा टू थ्री, ठीक है। पहली पंक्ति पहला स्तंभ, पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, पहली पंक्ति तीसरा स्तंभ, दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ, दूसरी पंक्ति तीसरा स्तंभ, ठीक है। अब हम एक एक करके निकालते हैं। पहला वन वन, दो, आई की जगह भी वन, जे की जगह भी वन, तो दो एकम दो और तीन एक तीन हो गया, ठीक है। ये निकालते हैं, दो गुणा आई, आई की जगह एक है प्लस जे की जगह दो है, तो दो एकम दो और दो चार। अब निकालते हैं तीन, आई की जगह तो एक ही है और जे की जगह तीन है, तो दो एकम दो और तीन पांच। अब निकालते हैं हम ए दो एक, आई की जगह तो दो है और स्तंभ की जगह एक है, जे की जगह एक है, तो दो दूनी चार और एक पांच। अब निकालते हैं दो दो, आई की जगह दो है और जे की जगह भी दो है, तो दो दूनी चार और दो छह। अब निकालते हैं हम ए दो तीन, यहाँ पर आई की जगह तो दो ही है और जे की जगह तीन हो गया, दो दूनी चार और तीन सात, ये सारे के सारे हमारे पास में आ गए। तो अब हम अवयव को लिख सकते हैं, ए बराबर A one one, A one one कितना आया था तीन, फिर आया था ए वन टू चार, फिर ए वन थ्री पाँच, ए टू वन पाँच, ए टू टू छः, ए टू थ्री सात। ये हमारा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से हम matrix को बना सकते हैं यदि हमें ऐसे करके दिया हुआ हो और उसका क्रम भी दिया हुआ हो। ठीक है, हम एक और उदाहरण लेते हैं। एक्स, वाई तथा जेड के किन मानों के लिए ए तथा बी समान अवयव है। अब ए और बी समान है, दे रखा है ए है जो बी के समान है, इसका मतलब क्या हुआ, ए इसका मतलब इसका जो होगा वो इसके बी के आई और जे के बराबर होगा, उसी पंक्ति का वो ही सदस्य, मतलब सेम पंक्ति और सेम स्तंभ के सदस्य दोनों के, इसको स्मॉल बी से लिखना चाहिए, बराबर होंगे। ठीक है, तो अब इसमें लिखा हुआ क्या है, एक्स वाई जेड के मान निकालने हैं। तो एक्स कहाँ पर है, एक्स ये रहा, तो हम इस ये एक्स कौन सा है, ये ए पहली पंक्ति का तीसरा है, इधर बी पहली पंक्ति का तीसरा क्या है, छह है। तो कह सकते हैं हम कि जो x plus तीन है वो छह के बराबर है, क्योंकि ये बराबर होते हैं, दोनों समान समुच्चय हैं इसलिए। तो x बराबर क्या हो जाएगा, छह माइनस तीन, तो x बराबर क्या हो जाएगा, तीन। ये आपका x का मान आ गया। बहुत सिंपल है, इसका पहला इसके पहले के बराबर, इसका दूसरा इसके दूसरे के बराबर, तो ये वाला इसके बराबर ही होगा ना। बस लिखने के लिए हम ऐसे लिख लेंगे कि A और B matrix बराबर हैं, समान है, इसलिए इसके सदस्य भी आपस में समान होंगे, संगत सदस्य, हम ऐसे बोल सकते हैं संगत सदस्य समान होंगे, संगत सदस्य। और इसका ये वाला सदस्य जो है एक तीन वाला, इसके दूसरे वाले matrix के एक तीन वाले सदस्य के समान होगा, x प्लस तीन छह के बराबर हो। अब आते हैं y, y कहां पर है, पहली दूसरी रो में है, सेकंड रो में है और फर्स्ट फर्स्ट पहले कॉलम में है। तो हम कह सकते हैं कि ए दो एक y माइनस चार है तथा b दो एक कितना है, माइनस दो है, तो इसलिए दोनों बराबर होंगे, दोनों बराबर होंगे तो y माइनस चार बराबर होगा माइनस दो के, तो y बराबर माइनस दो तो है ही, माइनस चार को उधर ले जाएंगे तो प्लस में हो जाएगा ना, प्लस, तो y बराबर हो गया प्लस के दो, तो ये y का मान आ गया, तो ये आपके दो उत्तर आ गए। ठीक है, चलिए अब हमने इसके उदाहरण भी समझ लिए हैं और इसको पूरे को समझ, एक प्रश्नमाला अभ्यास के लिए आप लोगों को दे रहा हूं, इसमें नौ प्रश्न हैं, इन नौ प्रश्न को करने का प्रयास कीजिए, अभ्यास कीजिए। और अब सारे आसान हैं, अवयवों की संख्या बतानी है। देखिए दो गुणा तीन क्रम दे रखा है, दो तो पंक्ति है और चार स्तंभ है, तो चार दूनी आठ, सदस्यों की संख्या आठ हो जाएगी। इसका इकाई अवयव लिखना है, इकाई समुच, इकाई matrix किसे कहते हैं, इकाई अवयव किसे कहते हैं, ये मैंने बताया आपको पीछे, आप देख ले देख सकते हैं। सारे प्रश्नों के उत्तर आप आसानी से कर पाएंगे, हल कर पाएंगे। फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है तो आप निश्चित रूप से मुझसे पूछिए। धन्यवाद।